हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करता हूं कि आप बहुत अच्छे होंगे बेटा। मैं आपका केमिस्ट्री टीचर पीके नागर बेटा आज स्टार्ट करने जा रहा हूं मैं CBSE board twelfth class organic chemistry में unit alcohols, phenol and ethers. और ईथर्स में मैं स्टार्ट कर रहा हूं बेटा अपना fifth lecture chemical properties of ether. आइए बेटा स्टार्ट करते हैं केमिकल प्रॉपर्टीज ऑफ ईथर। तो देखिए बेटा ये है केमिकल प्रॉपर्टीज ऑफ ईथर। इसमें हमने फर्स्ट लेना है reaction involving cleavage of CO bond. ये जरा आपको दिखाई दे रहा है जो मैंने लिखा है, क्लीवेज ऑफ सीओ बॉन्ड। बेटा मैं ये कहना चाह रहा हूं कि कार्बन से ये ईथर वाला ओ कार्बन से अटैच होगा पक्का डेफिनेटली, ठीक है। तो मैं बात कर रहा हूं या तो इस सीओ बॉन्ड का क्लीवेज या इस सीओ बॉन्ड का क्लीवेज। ऐसे तो मैं देख रहा हूं बेटा, इसमें मैंने स्टार्ट मैं, मैंने करना है reaction with halogen acid. First start करने जा रहा हूं मैं अभी रिएक्शन विद हैलोजन एसिड। आइए बेटा तो स्टार्ट करते हैं रिएक्शन विद हैलोजन एसिड। हम लेते हैं बेटा reaction with halogen acid H X. अब मैंने करना क्या है, मैंने करना यह है कि जब मैं यहां पर आर ओ आर आर लेने वाला हूं और रिएक्शन कराने जा रहा हूं एच एक्स का, ठीक है। तो इसमें से अगर क्लीवेज यहां हुआ, एक पार्ट मुझे आर ओ वाला पार्ट एक तो बनाएगा इसमें से पार्ट आर ओ एच और एक जो आर बचेगा, क्लीवेज सपोज करो यहां से हो रहा है अब, तो एक तो आर ओ एच बन गया और एक ये आर, ये बनाएगा आर एक्स। अब यहां सोचने वाली बात यह है कि सर एच एक्स किसको लिया जाए। देखो भाई एच एक्स के लिए सबसे मोर रिएक्टिव होता है एच आई, फिर उसके बाद आप ले सकते हैं एच बी आर और फिर हमारा हो गया H C L. Reactivity of halogen acid मैंने आपके सामने लिखी है। अब एग्जाम्पल्स ले लेते हैं बेटा एक एक करके। अब एग्जाम्पल ले लेते हैं। देखो अगर ये ओ सिमेट्रिकल कंडीशन में है C H three O C H three और मेरे बच्चे यहां पर एच आई ऐड करने वाले हैं, ठीक है। अगर आपके ईथर को मैं सिमेट्रिकल ईथर बोल रहा हूं, मतलब ओ के दोनों तरफ एक जैसे ही आ, मिथाइल अल्काइल ग्रुप अटैच हैं, तो इनमें से किसी भी एक पार्ट का क्लीवेज आप यहां से कर लो, यहां से कर लो, कोई फर्क नहीं पड़ता है, ठीक है। इस सिचुएशन में क्या होगा, एक तो बनेगा आपका क्या सी एच थ्री ओ एच, एक पार्ट तो देगा एल्कोहल, इसमें से चाहे ये या ये, एक पार्ट देगा एल्कोहल और एक पार्ट देगा हैलाइड, तो ये हो जाएगा सी एच थ्री आई। सपोज करो अब मैंने लिया दूसरा एग्जाम्पल, अब मैंने लिया दूसरा एग्जाम्पल, दूसरा एग्जाम्पल हो गया C two H five O C two H five. इस पर अगर मैंने एच आई ऐड करना है, इस पर अगर मैंने एच आई ऐड करना है तो एक पार्ट देगा C two H five O H, एक पार्ट मेरे को देगा C two H five O H, एक एल्कोहल देगा और एक बेटा आयोडाइड देगा।
समझ में आता है यहां तक? ठीक है, जब दोनों एक जैसे हैं, ठीक है। ऊपर वाला था methyl methyl di methyl ether diethyl ether, इसको ले लो, ये C two H five O H देगा या ये C two H five O H देगा, ठीक है। थर्ड एग्जाम्पल ले लेते हैं बेटा, थर्ड एग्जाम्पल लेते हैं, जैसे C H three C H two C H two O C H two C H two C H three, जैसे ये आ गया बेटा, ठीक है। इसको इथॉक्स, प्रोपॉक्सी प्रोपेन बोलेंगे या डाइप्रोपाइल ईथर, इसको बोलेंगे प्रोपऑक्सी प्रोपेन, ठीक है। प्रोपॉक्सी प्रोपेन लेंगे और उस पर अगर हम अप्लाई करेंगे एच आई, ठीक है, तो एक पार्ट इसमें से देगा अल्कोहल और एक पार्ट देगा आई। एक तो बनाएगा C H three C H two C H two O H और एक पार्ट बनाएगा बेटा C H three C H two C H two I, ठीक है। समझ में आ गया? यहां तक किसी को कोई प्रॉब्लम है बेटा बताइए, सब समझ में आ रहा है? अगर सिमेट्रिकल है, एक जैसा है बेटा, ओके दोनों तरफ, तो एक पार्ट अल्कोहल बनेगा और एक पार्ट बेटा आई बनेगा। प्रॉपरली उतारिए बेटा, चलो इसको अच्छे से जल्दी उतारिए बेटा, हो गया। चलो आगे चलते हैं हम, जरा आगे चलते हैं। अगर हम सपोज करो, अगर हम ऐसा कर ले हैं कि भाई अगर हम ऐसा ले लें जिसमें मतलब दोनों तरफ एक जैसे कार्बन प्रेजेंट ना हो, जरा चेक कर सकते हैं हम, जैसे C H three O C two H five, इसमें ओ के दोनों तरफ एक जैसे कार्बन नहीं है। और एग्जांपल ले लेते हैं, जैसे C two H five O C H two C H two C H three, ठीक है, इसमें भी एक जैसे नहीं है। तो इस सिचुएशन में हम क्या करें, अगर मैंने यहां एच आई ऐड करना है, रिएक्शन करानी है भाई एच आई की, ठीक है, मैंने रिएक्शन करानी है एच आई की, तो बेटा एक रूल याद रखना, मैं आपको एक ट्रिक बता रहा हूं कि जब ओ के दोनों तरफ, ठीक है, जब ओ के दोनों तरफ अगर अनसिमेट्रिकल कंडीशन हो, यानी अल्काइल ग्रुप सेम ना हो, तो जो लार्जेस्ट अल्काइल पार्ट है वो अल्कोहल देता है। लार्जेस्ट जो अल्काइल पार्ट है वो अल्कोहल देता है और जो स्मॉलेस्ट पार्ट है वो आयोडाइड या हैलाइड देगा। तो इसमें लार्जेस्ट कौन है बेटा ये, तो डेफिनेटली ये मेरे साथ देगा अल्कोहल, तो ये मेरे को बना के देगा C two H five O H, और मेरे बच्चों ये जो सी एच थ्री बचा है ये बना के देगा मेरे को सी एच थ्री आई।
यहां तक बात समझ में आ गई आप लोगों को? मुझे लगता है क्लियर हो गया होगा, समझ में आ गया होगा, ठीक है। अब जैसे मैं इसकी बात कर लेता हूं, मैं इस तरफ की बात करता हूं, इसमें इधर टू कार्बन है और इधर मिल रहे हैं थ्री, तो जो लार्जेस्ट पार्ट है, जो लार्जेस्ट पार्ट है वो मेरे को देगा अल्कोहल, तो लार्जेस्ट पार्ट मेरे को अल्कोहल देगा, ठीक है। C H three, C H two, C H two, O H, ठीक है। अब जो बचा वो आई देगा, तो वो बन जाएगा हमारा क्या, C two H five O H. समझ में आ गया? ठीक है, क्लियर हो रहा है भाई। लेकिन अगर मैं तुमसे ये कहूं कि भाई सर ऐसा ही क्यों, अगर आप मुझसे पूछने लगे कि सर आप बताओ ऐसा क्यों हो रहा है भला, मतलब यही क्यों, लार्जेस्ट पार्ट ही अल्कोहल क्यों देगा सर, स्मॉलेस्ट पार्ट क्यों नहीं देगा अल्कोहल, तो इसके पीछे मैं आपको इसकी मैकेनिज्म आपको बता सकता हूं, ठीक है। तो देख लेते हैं, मैकेनिज्म स्टार्ट करते हैं इसकी। चलिए क्लियर है, ये वाला एग्जांपल ले लेते हैं और इसकी मैकेनिज्म पढ़ाते हैं। पहले आप इसको नोट कर लीजिए अच्छे से, देख लिया प्रॉपर, पक्का? चलें फिर, पक्का? चलो देखते हैं। जैसे मैं कह रहा हूं कि जो मैंने अभी लिया था एक पार्ट, अपना एक एग्जांपल लिया था, इसको प्रूफ करना है। जैसे ये हो गया C H three O C H two C H three, और मैंने यहां पर एच आई ऐड करना है। तो देखो भाई एच आई अब यहां पर क्या करेगा, रिएक्ट करना है, सॉरी फॉर ऐड नहीं है। तो ये जो मैंने बोला था कि जो आपका स्मॉलेस्ट पार्ट है वो आई देगा और जो लार्जेस्ट पार्ट है वो आपका अल्कोहल देगा। अब आपको कैसे पता लगेगा, मेरे बच्चे कैसे समझ पाएंगे कि यही है? मैंने तो कह दिया कि लार्जेस्ट पार्ट अल्कोहल देगा, स्मॉलेस्ट आयोडाइड। मैं मैकेनिज्म के थ्रू आपको इसको बताता हूं, ठीक है। पहली बात मैं आपको बताता हूं, जरा ये देखिए यहां पर अब होने वाला क्या है। ये जो, ये जो सी एच थ्री है, बहुत ध्यान से देखना बेटा, और ये है मेरे पास C H two C H three. इसमें क्या देख पा रहे हैं आप, इस ओ के पास है लोन पेयर। कैसे है लोन पेयर? देखिए बच्चों, ऑक्सीजन का एटॉमिक नंबर एट होता है, टू कॉमा सिक्स, उसके वैलेंसी सेल में एट एटॉमिक नंबर होता है। यार क्या हो रहा है भाई, ये हो गया अपना C H two C H three. अब मैंने बताया कि जो आपका ऑक्सीजन होता है ना, ऑक्सीजन, उसका एटॉमिक नंबर एट होता है, वो होता है टू कॉमा सिक्स। इसके वैलेंसी सेल में है सिक्स इलेक्ट्रॉन।
इसको दो इलेक्ट्रॉन की रिक्वायरमेंट है, तो म्यूचुअल शेयरिंग में इसने दो इलेक्ट्रॉन अपने यहां से लिया और यहां से ऑक्टेट कंप्लीट कर लिया। सिक्स इलेक्ट्रॉन में से दो इलेक्ट्रॉन शेयरिंग में डाल रखे हैं, तो अभी कितने बच रहे हैं? चार। चार का मतलब बच रहे हैं अभी दो लोन पेयर, एक ये रहा और एक ये रहा। जब आप इसके ऊपर एच आई डालोगे तो एच आई में आप जानते हैं कि एच पॉजिटिव और आई नेगेटिव, यहां से जो एच पॉजिटिव निकलेगा, अब वो एच पॉजिटिव कह रहा है जी मैं तो बहुत गरीब हूं, मेरे तो वैलेंसी कंप्लीट नहीं है, तो ये ओ बोलेगा कि भाई तू चिंता मत कर, तेरे को मैं अपना पेयर डोनेट कर दूंगा। तो ये ओ अपने इलेक्ट्रॉन डोनेट करेगा किसकी तरफ? एच पॉजिटिव की तरफ। ठीक है, इसको हटा लेते हैं यार, ये अब हो गया। ठीक है, अब होगा क्या? अब होगा ये, ये बनेगा C H three O C H two C H three, यहां एच आ जाएगा और इस पर आ जाएगा पॉजिटिव का चार्ज, क्योंकि इसने इलेक्ट्रॉन डोनेट किए हैं। ठीक है, यहां पर होगा क्या बेटा? यहां पर होगा ये, यहां स्टार्ट होगी आपकी एस एन टू मैकेनिज्म, ये फॉलो करेगा एस एन टू मैकेनिज्म को। अब एस एन टू मैकेनिज्म को इसने फॉलो करना है, ठीक है, एस एन टू मैकेनिज्म को इसने फॉलो करना है। अब यहां देखिए, यहां पर क्या होगा, आई नेगेटिव जाकर के अटैक करेगा। अब अटैक कहां से करेगा आई नेगेटिव? बताइए आई नेगेटिव कहां से अटैक करेगा? आई नेगेटिव अटैक करेगा या तो बैक साइड से या तो पीछे से, आई नेगेटिव या पीछे से अटैक करेगा। ठीक है, तो दो कंडीशन बन सकती हैं, कंडीशन दो ये बन सकती हैं, या तो ये C H three C H two O H चला जाए तो ये इस पर आकर के यहां अटैक हो जाए। ठीक है, समझना आप मेरी बात, समझना आप लोग मेरी बात। तो ये आई यहां आकर के अटैक करेगा, वहां थोड़ा बल्क है सी एच थ्री के कंपैरिजन में C H three C H two थोड़ा बल्कि है, तो ये आई यहां अटैक ना करके इसके पास, देखिए आई को सोचना यह है कि या तो सी एच टू पर अटैक कर दे या सी एच थ्री पर, तो ये आई नेगेटिव यहां अटैक ना करके ये सी एच थ्री के पास अटैक करेगी। क्यों? क्योंकि यहां स्टेरिक हिंड्रेंस कम है, बल्कनेस कम है, लेकिन यहां अटैक करने का मतलब है पीछे एक लार्जेस्ट ग्रुप मिथाइल बैठा हुआ है, तो ये आई जो है वो यहां अटैक करेगा, जिससे बन जाएगा यहां पर सी एच थ्री आई, और ये बन के निकलेगा मेरे बच्चों C H three C H two O H. ऐसे ऐसे मैं बताना चाह रहा हूं आपको, ऐसे या तो ऐसे याद कर लो कि भाई देखो जो लार्जेस्ट होगा वो अल्कोहल देगा और स्मॉलेस्ट ये। बात समझ में आ गई? बात समझ में आ गई? ठीक है, देखिए जरा, <clears throat> मैंने आपको फोर्थ फिफ्थ एग्जांपल बता दिए थे, यहां तक हम लोग आ गए थे, आ गए थे हम लोग। ये मैंने मैकेनिज्म के थ्रू आपको समझाने की कोशिश की है। अब आइए जरा लेते हैं यहां पर फिफ्थ और सिक्स एग्जांपल। सिक्स एग्जांपल ये है, अगर मैंने लिया C H three C H three C H three O C H three, ठीक है, इसका नाम है टर्सरी ब्यूटाइल मिथाइल ईथर।
इसका नाम है टर्सरी ब्यूटाइल मिथाइल ईथर। और मैं अभी रिएक्शन कराने जा रहा हूं एच आई। तो जो मैंने अभी आपको ट्रिक सिखाई थी, जो मैंने आपको ट्रिक सिखाई थी, मैंने कहा जो लार्जेस्ट पार्ट है वो अल्कोहल देगा, स्मॉलेस्ट पार्ट देगा आपको हैलाइड। तो यहां इस वाले केस में यहां देखिए जरा, होना यह चाहिए था, होना यह चाहिए था कि इस वाले को तो बन जाना चाहिए था अल्कोहल और इसको बन जाना चाहिए था आई। लेकिन मेरे बच्चों ये प्रोसेस गलत हो जाएगा। तो ये तो रूल बैठा बिठाया रह गया कि लार्जेस्ट ग्रुप अल्कोहल देगा, इसीलिए तो मैंने वहां आपको एस एन वन मैकेनिज्म बताई थी, एस एन टू। अब यहां ऐसा क्यों हो रहा है उसका रीजन समझते हैं जरा। ये ऐसे नंबर सिक्स में ऐसा क्यों हो रहा है? जब मैंने कहा कि ऊपर लार्जेस्ट ग्रुप अल्कोहल दे रहे थे, स्मॉलेस्ट ग्रुप हैलाइड दे रहे थे, तो ये जो लार्जेस्ट ग्रुप यहां दिखाई दे रहा है मेरे को, ये, ये लार्जेस्ट ग्रुप अल्कोहल क्यों नहीं दे रहा है? अगर दे रहा है तो मैं उस रिएक्शन को गलत बता रहा हूं। तो आइए जरा चेक करते हैं कि सही रिएक्शन कौन सी होगी फिर। ठीक है, आइए जरा देखते हैं। सही रिएक्शन होगी ये, आप टर्सरी ब्यूटाइल मिथाइल ईथर लेंगे और उस पर अगर आपने एच आई डाला टर्सरी वाले केस में, तो मेरे बच्चों को मिलेगा टर्सरी तो हैलाइड। क्या मिलेगा? Tertiary halide. जरा देखिए ध्यान से, आप लो C H three C, C H three, C H three O, C H three, और रिएक्शन अपन कराने जा रहे हैं एच आई से। तो टर्सरी वाला पार्ट आपको आयोडाइड देगा और जो ये वाला पार्ट है ये आपको अल्कोहल देगा। अब ऐसा क्यों? टर्सरी में ऐसा क्यों? प्राइमरी में तो ऐसा नहीं हो रहा था। प्राइमरी वाले सीन में तो सिंपल सी बात है, अगर प्राइमरी कंडीशन आ रही है, दोनों तरफ देखो, ओके, दोनों तरफ प्राइमरी कंडीशन आ रही है, तो लोड ही नहीं लेना हमने, हमने कुछ सोचना ही नहीं है। प्राइमरी कंडीशन में हमने धपाक से एक काम कर देना है कि जो लार्ज ग्रुप है वो अल्कोहल, छोटा ग्रुप है वो आयोडाइड। लेकिन अगर टर्सरी आ जाता है तो इस केस में थोड़ा ध्यान देना पड़ेगा। इस केस में क्या करना पड़ेगा भाई, ऐसा क्यों हो रहा है? क्योंकि यहां इस रिएक्शन में बन जाता है बेटा, एक कंपाउंड बन जाता है जो होता है टर्सरी कार्बोकैटायन। मैं मैकेनिज्म के थ्रू इसको आपको बताऊंगा और ये होती है एस एन वन मैकेनिज्म। ये एस एन वन मैकेनिज्म को फॉलो करेगा, इसके थ्रू ही मैं आपको बताऊंगा, अच्छे से समझना जरा मैं क्या कहना चाह रहा हूं। देखिए होगा क्या, होगा ये कि यहां लोन पेयर बैठा हुआ है और जब मैं इसके ऊपर एच आई डालूंगा, एच आई, जब मैं यहाँ एच आई ऐड करूँगा तो अटैक करेगा एच पॉजिटिव, तो ये लोन पेयर शिफ्ट होंगे इधर, ये तो स्वाभाविक सी बात मैं बता रहा हूँ आपको। तो होने वाला क्या होगा, C H three, C H three, C H three, C या O, sorry O, C H three, H, और इस पर चार्ज आ जाएगा पॉजिटिव, ठीक है। लेकिन अब सोचने वाली बात यह है, अब सोचने वाली बात यह है कि यहाँ पता है क्या होता है, यहाँ दो कंडीशन है, दो कंडीशन यहाँ पर है, ठीक है। यहाँ बनता है tertiary butyl carbocation, C H three O H निकल जाता है यहाँ से, C H three O H निकल जाता है और टर्सरी ब्यूटाइल कार्बोकैटायन बनता है। टर्सरी ब्यूटाइल कार्बोकैटायन के बन जाने की वजह से, देखिए मैंने नोट्स में भी मेंशन किया है, मैं आपको बताता हूँ। यहाँ ये जरा देखिए, ये आगे देखिए, ये चीज आपको पता लग चुकी है, सब मैंने बताई है, ठीक है। टर्सरी वाला केस मैंने लिया है एक, यहाँ देखिए आप टर्सरी वाला केस, ये मैंने टर्सरी वाला केस लिया है इधर। जब मैंने इसमें एच आई की रिएक्शन कराई तो आयोडाइड हो गया। रीजन मैं आपको दे रहा हूँ नीचे, अभी पढ़ लीजिए, वहीं पहुंचूँगा फिर मैं। क्या रीजन है, if the alkyl group is tertiary group, अगर अल्काइल ग्रुप टर्सरी ग्रुप है, द हैलाइड फॉर्म्ड, वो हैलाइड बनाएगा, इज ए टर्सरी हैलाइड। अगर जो हमारा टर्सरी ग्रुप जो है, जो अल्काइल ग्रुप है, जो हमारा टर्सरी ग्रुप है, वो बनाएगा tertiary halide and lower alkyl group form alcohol. जो छोटा ग्रुप होगा वो हमारा अल्कोहल बनाएगा। क्यों? Due to the formation of more stable carbocation, due to the formation of more stable carbocation. देखिए जरा यहाँ पर क्या हो रखा है मैकेनिज्म में, मैंने क्या क्या बताया इसमें। जैसे ये टर्सरी वाला केस है, एच पॉजिटिव आ गया, एच पॉजिटिव आ गया, एस एन वन मैकेनिज्म होगी, एच पॉजिटिव आ गया ये यहाँ, ठीक है। तो ये अब जब रिएक्शन स्लो होगी तो ये कन्वर्ट हो जाएगा, या तो मिथाइल कार्बोकैटायन बनो या टर्सरी ब्यूटाइल कार्बोकैटायन। पर मुझे पता है टर्सरी ब्यूटाइल कार्बोकैटायन स्टेबल होता है, तो ये बना टर्सरी ब्यूटाइल कार्बोकैटायन, इधर सी एच थ्री, तो रिएक्शन फिर फास्ट होगी, ये टर्सरी कार्बोकैटायन पर हमारा आई बन जाएगा। आइए मैं वहीं पर लेके चलता हूँ आप लोगों को। अब होगा यहाँ पर क्या, स्लो रिएक्शन होगी, तो यहाँ मिलेगा टर्सरी ब्यूटाइल कार्बोकैटायन, यहाँ मुझे मिलेगा टर्सरी ब्यूटाइल कार्बोकैटायन, और निकल जाएगा यहाँ से सी एच थ्री ओ एच, यहाँ लिख देता हूँ, यहाँ निकल जाएगा सी एच थ्री ओ एच। अब एक बात ध्यान देने वाली है, अब यहाँ जब अटैक होगा, यहाँ अटैक किसका होगा, आई नेगेटिव का, और तो बन जाएगी रिएक्शन में C H three C, C H three, C H three I. तो मेरे बच्चे हमेशा याद रखेंगे कि टर्सरी वाले केस में अगर ईथर में कोई पार्ट टर्सरी है, सेकेंडरी है, टर्सरी है, तो थोड़ा कार्बोकैटायन वाली पोजीशन पर ध्यान दे लेंगे, ठीक है बेटा। टर्सरी वाला केस ध्यान रखोगे, अच्छे से समझ में आ गया सब लोगों को, ठीक है। क्लियर होता है, क्लियर होता है यहाँ तक? देखिए जरा, नंबर सिक्स मैंने आपको बता दिया। नंबर सिक्स इक्वेशन को ये गलत क्यों हुई थी, फिर ये मैंने सही करके दिखाई है आपको विद मैकेनिज्म। अब आगे चलते हैं, इक्वेशन नंबर सेवन, सेवन पर काम करते हैं। जैसे सपोज करो कहीं पर आ गया C six H five O C H three methoxy benzene, या एनिसॉइल बोल देते हैं इसको, मिथॉक्सी बेंजीन, ये है मिथॉक्सी बेंजीन। मिथॉक्सी बेंजीन पर अगर आपने एच आई ऐड किया, ठीक है, तो अगर मैं ये सोचूं कि बन जाएगा भाई C six H five I और ये C H three O H, तो ये वाला प्रोसेस गलत होगा। फिर सही क्या होगा, देखो जरा सही मैं बताता हूं। अगर आपने लिया है C six H five O C H three, तो इस केस में आपने ऐड करना है एच आई, तो क्लीवेज यहां से नहीं होगा, यहां से क्लीवेज होगा। देखो जरा, अब ये बॉन्ड जो ब्रेक, ब्रेक डाउन होगा बॉन्ड का, वो होगा इधर से। क्यों, वो पूछने वाली बात है। ये जो बेंजीन की रिंग है ये ओ के साथ थोड़ा सा डुअल बॉन्ड करेक्टर रखेगी due to resonance, it have some dual bond character due to resonance. तो यहां से तो ब्रेक होने का मतलब ही नहीं, यहां से तो टूटने का मतलब नहीं बनता है भाई, तो क्लीवेज होगा इस साइड से। तो ये आपको देगा C six H five O H और ये आपको देगा सी एच थ्री आई। ये वाला केस अच्छे से समझ लेना, इंपॉर्टेंट है भाई, ठीक है। नंबर सेवन ये इंपॉर्टेंट है, प्रॉपरली समझ लेना, ठीक है। अब नंबर लेते हैं अपन एट, अब लेते हैं प्रॉपर नंबर एट। देखिए एट में क्या करना होता है हमने, एट में क्या करना है, जैसे ये आ गया C six H five C H two O C H three, ठीक है। इसमें अगर हमने एच आई ऐड करना है तो एच आई ऐड करने का मतलब देखो एक कंडीशन होगी, या तो C six H five C H two positive यहां समझ लो, या समझ लो सी एच थ्री पॉजिटिव। मेरे कहने से ये ज्यादा स्टेबल होता है, मेरे ध्यान रखना मेरी बात। सी सिक्स एच फाइव ये बेंजाइल ज्यादा स्टेबल होता है मिथाइल के कंपैरिजन में, ठीक है। तो अब यहां बनेगा C six H five C H two I और ये बनेगा सी एच थ्री ओ एच, ठीक है, समझ में आ गया, ठीक है। ये भी अच्छे से आप समझ लेना जरा एक बार, ओके, क्लियर होता है जी। चलो अब अपने नोट्सों पर आते हैं, प्रॉपर जाम थे नोट्सों पर आते हैं, एक बार जल्दी जल्दी टैली कर लेते हैं जहां से हमने लिखा है इन सबको। देखिए ये मैंने आपको पढ़ाई दिया है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। If H I is used in the excess only alkyl iodide is formed. अगर मैंने एच आई एक्सिस में लिया है, ज्यादा एच आई लेंगे तो देखिए होगा क्या, होगा ये कि ये कन्वर्ट हो जाएगा आई में, तो ये सी टू एच फाइव दोनों आई के साथ बनाएंगे सी टू एच फाइव आई। कहने का मेरा मतलब है, ये देखिए जरा, ये देखिए जरा, मैं आपको नोट बता रहा हूं, अगर मेरे बच्चों के पास यहां पर है C two H five O C, C two H five और आपने इस पर एच आई ऐड किया, तो सिंपल सी बात है, एक हमको मिलेगा C two H five O H और एक हमको मिलेगा C two H five I. फिर क्या होगा, फिर से ये C two H five O H जब एच आई से रिएक्शन करेगा तो ये बनाएगा सी टू एच फाइव आई और plus H two O. Excess of H I का मतलब है, देख लीजिए ये, या ऐसे समझ लीजिए कि two C two H five O C two H five plus two H I, मतलब देखो इसका मॉलिक्यूल लिया है मैंने एक, इसके लिए है दो, एक्सिस में अगर ले रहा हूं तो ये दोनों सी टू एच फाइव आई से बनाएंगी two C two H five I, और बेटा ये वाले जो दो एच है वो ओ के साथ क्या बना लेंगे, ये बना लेंगे बेटा एच टू ओ, ये क्या बना लेंगे बेटा एच टू ओ। ठीक है, आइए जरा अच्छी तरह अच्छे अच्छे से देखते हैं आगे। <clears throat> चलें पहुंचते हैं वहीं पर। इसके जस्ट बाद अगला पॉइंट लिखा हुआ है in case of unsymmetrical ether, ये मैंने आपको बता दिया है। ठीक है, अब यहां देखना इधर इसमें देखो C six H five O C H three, cleavage यहां से नहीं हो रहा है, वो यहां से हो रहा है, तो ये वाला पार्ट दे रहा है C six H five O H, C six H five O H, ये वाला पार्ट दे रहा है C six H five O H. ठीक है, ध्यान रखना। ठीक, लेकिन एक बात आप ध्यान रखना कि अगर C six H five O H यहां पर आपने एक्सिस ऑफ एच आई लिया तो वो रिएक्शन नहीं होगी, एक ही बार रिएक्शन होनी है इसमें तो एच आई की बस। C six H five O H से ओ एच हट नहीं पाएगा एच आई के द्वारा। देखो मैं ये कहना चाह रहा हूं, जैसे आपने ये लिया, कल को आपका मन करने लगा कि नहीं जी अब हम तो ये ऐसा कर लें, अगर, अगर हम ऐसे कर लें कि C six H five O C H three था, इस पर एच आई ऐड कर ली तो हमें मिला C six H five O H और हमें मिला सी एच थ्री आई। अब आपने कहा जी हम तो एक्सिस में ले रहे हैं एच आई, एक और एच आई ऐड करेंगे, तो भाई उस एच आई के बिल्कुल बस की नहीं है इस ओ एच बॉन्ड को रिप्लेस करना, तो यहां तो बस यही रिएक्शन होगी मेरे बच्चों, याद रखना, दोबारा रिएक्शन एच आई से होगी नहीं, एक्सेस वैक्सेस कुछ भी नहीं होगी। चलो आगे आ जाते हैं, पहुंचते हैं अपने वहीं पर। चलिए आइए, टर्सरी वाला केस मैंने आपको क्लियर किया है इसकी विद मैकेनिज्म। ठीक है, ये मैकेनिज्म मैं आपको पहले ही बता चुका हूं, प्रॉपर अच्छे से देख लेना सारे बच्चे जी, ये नोट वाली मैकेनिज्म आप देख लेना। ठीक है, ये प्रॉपर देख लेना आप लोग, एक बार मैं फिर से बता देता हूं, आप अगर स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं, यहां तक समझ में आता है, देख लिया, आप आगे चलते हैं। ओके।
ये वाला भी मैंने करा दिया है आपको प्रॉपर, चेक कर लीजिएगा अच्छे से, ठीक है बेटा। ये वाला भी मैंने प्रॉपर करा है, इसकी मैकेनिज्म नीचे मैंने बताई है, इसकी मैकेनिज्म चेक करना जरा, यहां से इसकी बातें कर रहा हूं मैं, यहां से इसकी बात, ये इसकी मैकेनिज्म मैंने आपको नीचे बताई है, यहां अब चेक करना, या नीचे मैंने इसकी मैकेनिज्म बताई हुई है, ये प्रॉपर चेक करना अच्छे से, ये इसकी मैकेनिज्म है, ठीक है, क्लियर होता है। अब आप देखिए ये इसकी मैकेनिज्म हो गई, और मैकेनिज्म के बाद ये एक और नोट, इसकी मैकेनिज्म मैंने आपको बता दी थी, ठीक है, चेक कर लीजिए यहां तक प्रॉपर, ओके जी, ठीक है, क्लियर है। आओ अब आता है इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन। इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन पढ़ते हैं भाई हम। हमारे पास जो ओ आर ग्रुप है, O R is a ortho the alkoxy group, जो एल्कोक्सी ग्रुप होता है O R, alkoxy group O, O R जो होता है is ortho para directing, it increase the electron density at ortho and para positions due to resonance. जो ओ आर ग्रुप है वो ऑर्थो पैरा डायरेक्टिंग है और वो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी बढ़ाता है बेटा, कहां पर, ऑर्थो और पैरा पर, ठीक है, जब वो बेंजीन के साथ अटैच हो। अब यही समझ लेते हैं इसको बहुत अच्छे से। देखिए इसमें ओ जो है, क्या यार, इसमें ओ जो है ये आर आ गया हमारा, इधर ऑक्सीजन के लोन पेयर आ गए और ये कॉन्जुगेट से अटैच है, तो ये लोन पेयर जो है वो शिफ्ट होंगे बेंजीन की तरफ, यहां इधर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी बढ़ेगी जिससे ये वाला डुअल बॉन्ड ब्रेक होगा और यहां माइनस का चार्ज आ जाएगा। माइनस का चार्ज का मतलब आप एक लोन पेयर रख सकते हो, एक इलेक्ट्रॉन तो इस वाले पोजीशन के कार्बन का, अब इलेक्ट्रॉन इसने डोनेट किए तो इस पर कौन सा चार्ज आ गया, ऊपर, ऊपर आ गया पॉजिटिव का चार्ज, ठीक है। लोन पेयर फिर वही कॉन्जुगेट से आ रहा है तो ये इधर शिफ्ट होंगे इलेक्ट्रॉन जिससे पाई बॉन्ड ब्रेक होगा और अब इलेक्ट्रॉन डेंसिटी इधर आ जाएगी, ठीक है, समझ में आ रहा है भाई? देखिए समझ में आ रहा है ना, ये जो बॉन्ड आते हैं ध्यान रखना, ये जो माइनस का चार्ज है ना इसके लेफ्ट राइट में बॉन्ड नहीं आएंगे, तो ये बॉन्ड आ गए इधर, ओके, सिंगल बॉन्ड ये। अब वो सेम चल रहा है वही, फिर वो इधर चलेगा, पाई बॉन्ड ब्रेक होगा, अब माइनस यहां आ जाएगा, वो चल ही रहा है, फिर क्या होगा, फिर वही सीन, तो बाद में जाकर के पॉजिटिव नेगेटिव न्यूट्रल होगा। बट देखने वाली बात यहां पर यह है, रेजोनेंस से पता लग रहा है, अगर ये मेरी बेंजीन की रिंग होती है, ठीक है, और यहां पर ओ आर बैठा है, तो ये ऑर्थो पोजीशन है, ये मेटा पोजीशन है, ये पैरा पोजीशन है, ये मेटा पोजीशन है, ये ऑर्थो पोजीशन है। मेरे बच्चों आपको प्रॉपर ध्यान रखना पड़ेगा कि इलेक्ट्रॉन डेंसिटी या तो ऑर्थो पर आ रही है या पैरा पर, ठीक है, ड्यू टू रेजोनेंस, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं, इसके बारे में पढ़ लेते हैं। देखिए जल्दी जल्दी, हेलोजिनेशन, हेलोजिनेशन में क्या कह रहा है, ये है मिथॉक्सी बेंजीन, ये है, ये है मेरा मिथॉक्सी, मिथॉक्सी बेंजीन। मिथॉक्सी बेंजीन पर ब्रोमीन ऐड कर दो, bromine in C H three C O O H, या तो बी आर टू ऑर्थो पर अटैक करेगा या बी आर टू पैरा पर अटैक करेगा, क्योंकि इलेक्ट्रॉन डेंसिटी ऑर्थो पैरा पर ही है ना, तो C H three C O O H की प्रेजेंस में जो ब्रोमीन है वो ऑर्थो पर अटैक करेगा इधर, ठीक है, यहां, ठीक है, तो बनेगा ऑर्थोब्रोमो एनिसॉइल या मिथॉक्सी बेंजीन, या फिर ये पैरा पर आएगा, ये होगा इसका मेजर प्रोडक्ट पैरा वाला, ठीक है। तो या तो बी आर पॉजिटिव ऑर्थो पर करेगा या पैरा पर, C H three C O O H की प्रेजेंस में। आगे चलते हैं भाई, अगर नाइट्रेशन की बात करते हैं, अगर मैंने इसका नाइट्रेशन करना है, मैंने इसका नाइट्रेशन करना है, इसका नाइट्रेशन करूंगा तो एनओ टू या तो अटैक करेगा ऑर्थो पर इधर या अटैक करेगा पैरा पर इधर, तो ये ऑर्थो नाइट्रो और ये पैरा नाइट्रो, ठीक है, समझ में आ गया। अगला है फिर Friedel Craft reaction. Friedel Craft reaction में देख लीजिए, फ्रीडल क्राफ्ट रिएक्शन देख लीजिए, इसमें क्या होगा, ये मिथॉक्सी बेंजीन C H three C L add करेंगे, एनहाइड्रस A L C L three यहां क्या करेगा, ये इसको पॉजिटिव में कन्वर्ट कर देगा, तो वो सी एच थ्री पॉजिटिव जाकर के अटैक करेगा मिथॉक्सी बेंजीन को, या तो ऑर्थो पर या पैरा पर, ठीक है, समझ में आ गया। एक और कंडीशन भी है, एक और कंडीशन है ये कि ये जो ओ सी एच थ्री ग्रुप है, ये जो ओ सी एच थ्री ग्रुप है, अब ये इलेक्ट्रॉन डेंसिटी बढ़ा देता है या तो ऑर्थो पर या पैरा पर। तो ये जो C H three C O C L मैंने लिया है, इसका नाम है एसिटिल क्लोराइड। एसिटिल क्लोराइड में क्या करेंगे, एनहाइड्रस A L C L three इसको पॉजिटिव में कन्वर्ट कर देगा, तो ये सी एच थ्री सी ओ या तो ऑर्थो पर अटैक करेगा या पैरा पर, क्योंकि ये इलेक्ट्रोफाइल है और इलेक्ट्रॉन डेंसिटी यहां बढ़ रही है। यहीं क्यों अटैक करेगा, क्योंकि ऑर्थो पैरा पर नेगेटिविटी ज्यादा है, तो ये भाई ले अटैक करेगा या तो ऑर्थो पर या पैरा पर। तो वन टू ओ सी एच थ्री के कंपैरिजन में ये बड़ा ग्रुप है तो इसको नंबर वन दिया है, इसको मैं अगर हाइड करूं तो ये एसिटोफिनॉन है, तो टू मिथॉक्सी एसिटोफिनॉन, और यहां one two three four, four methoxy acetophenone, ठीक है। आइए जरा एक बार फिर समझने की कोशिश करते हैं <clears throat> इनको। देखिए जो एनिसॉइल होता है हमारा <clears throat> मिथॉक्सी बेंजीन, इसमें इलेक्ट्रॉन डेंसिटी या तो ऑर्थो पर ज्यादा होती है पैरा पर। अगर आपने यहां पर इस पर ब्रोमीन ऐड कर दिया, किसके साथ, C H three C O O H के साथ, तो अटैक करने वाला बी आर पॉजिटिव या तो ऑर्थो को टारगेट करेगा, ऑर्थो ब्रोमो एनिसॉइल, या फिर वो पैरा को टारगेट करेगा, पैरा ब्रोमो। ठीक है भाई, क्लियर हो गया। चले आगे आओ, अब नाइट्रेशन की बात करते हैं। कॉन्सेंट्रेट एच एन ओ थ्री, कॉन्सेंट्रेट H2SO4, तो क्या होगा, अटैक करने वाला NO, यहां से NO2 या तो ऑर्थो पर अटैक करेगा और या फिर अटैक करेगा वो पैरा पर। अटैक करने, ये भी समझ लेना, नाइट्रेशन का मतलब है यहां, यहां ब्रोमिनेशन में यहां अटैक करने आ रहा है बी आर पॉजिटिव और यहां अटैक करने आ रहा है NO2 पॉजिटिव। ठीक है, अब आगे आ जाइए और देख लेते हैं। एनिसॉइल मिथॉक्सी बेंजीन, अगर मिथॉक्सी बेंजीन पर फ्रिडल क्राफ्ट रिएक्शन कराना है, एसाइलेशन और एल्काइलेशन। एल्काइलेशन में क्या करना है, C H three C L लेना है, किसके साथ, एनहाइड्रस A L C L three के साथ। तो ये सी एच थ्री पॉजिटिव या, या तो जाके टारगेट कर देगा ऑर्थो को, ठीक है, और या जाके टारगेट करेगा पैरा को भैया, क्योंकि रेजोनेंस की वजह से इलेक्ट्रॉन डेंसिटी तो यही है ना। ठीक है, ये तो अल्काइलेशन हो गया। एसाइलेशन, तो अटैक करने वाला सी ओ सी एच थ्री या तो ऑर्थो पर अटैक करेगा और या अटैक करेगा पैरा पर, और मेजर होगा पैरा वाला। ठीक है बेटा, ये था हमारा केमिकल प्रॉपर्टीज ऑफ एनिसॉइल। अच्छे समझ में आ गया? ठीक है, फिर भी मैं इनकी अभी आने वाले टाइम में वन शॉट में एक बहुत अच्छे से इनकी, अ, लाइव क्लासेस में निकालूंगा सब सारी वीडियोस, तो प्रॉपर तैयार रहना है, देखते रहिए। ठीक है, मिलते हैं बेटा अपनी नेक्स्ट वीडियो में। ओके, टेक केयर बेटा। अब मैं नेक्स्ट वीडियो जो लेकर के आऊंगा, सिक्स जो वीडियो होगी, सिक्स लेक्चर जो होगा, उसमें, अ, एनसीईआरटी के क्वेश्चन को मैं सॉल्व कराऊंगा जो ईथर के हैं। ठीक है, ईथर से रिलेटेड जो क्वेश्चंस एनसीईआरटी में हैं बेटा, इन टेक्स्ट हों या फिर एग्जांपल्स हों या फिर एक्सरसाइज के हों, वो सारे सॉल्व कराए जाएंगे। तब तक के लिए बेटा टेक केयर।